नमस्कार दोस्तों, मैं मृत्युंजय स्वागत करता हूं आपका हमारे इस चैनल सटीक परामर्श में। और देखिए, आज इवनिंग का सबसे बड़ा अपडेट है कि 110 साल पुराना बैंक जो हमारे देश में था, गवर्नमेंट ने, RBI ने आज उसका LICENSE cancel किया और उसको बंद किया। क्योंकि ये डिसीजन जो है बहुत बड़ा डिसीजन होता है, क्योंकि लाखों लोगों की अकाउंट डिटेल्स या आजकल बैंकिंग बहुत सारे बिजनेस करते हैं, इससे डायरेक्ट इनडायरेक्ट बहुत सारे लोग जुड़े होते हैं, काम में भी पैसा में भी। तो फाइनेंशियल इशू हमेशा से ही एक बहुत बड़ा टॉपिक रहता है। तो आज यानी 22 सितंबर से ये जो बैंक है आपका रूपी कोऑपरेटिव बैंक, ये पुणे स्थित बैंक है, सहकारी बैंक है, जिसका LICENSE RBI ने कैंसिल किया। और लगभग ये जो बैंक था 110 साल पुराना बैंक था, जिसको आज बंद किया गया। तो सपोज़ कीजिए कि क्या हालत है कि 110 साल पुराना बैंक यानी कंपनी जब नहीं चल पा रहा है, तो अगर ठीक से काम ना हो तो नए लोगों का क्या होगा। RBI ने पिछले बैंक महीने में ही इसका LICENSE cancel करने के लिए इसकी बात की थी और इसको बताया था। और ये लगभग 110 साल पुराना बैंक है। और बैंक का सबसे बड़ा कारण है बैंक बंद होने का कि RBI के मुताबिक बैंक 22 सितंबर से अपना कारोबार बंद कर देगा और ऐसे में ग्राहक ना तो पैसा जमा कर सकेंगे और ना निकाल पाएंगे। बता दें कि रुपया सहकारी बैंक बैंकिंग लाइसेंस इसलिए रद्द किया गया क्योंकि बैंक के पास पर्याप्त पूंजी की कमाई की संभावना नहीं है, यानी बैंक का जो इनकम पॉलिसी है वो बेकार है और बैंक प्रॉफिटेबल नहीं हो पा रहा है। इस वजह से इस बैंक को प्रॉफिट मतलब लाइसेंस जो है RBI ने कैंसिल किया। RBI के अनुसार यह बैंक अधिनियम 1949 की धारा 56 में 11A बहुत सारा धारा है, इसमें प्रावधानों का अनुपालन किया गया है। यानी इसमें ऐसा है कि जो भी बैंक प्रॉफिट नहीं करने में अगर मान लीजिए कन्वर्ट नहीं कर पाएंगे, प्रॉफिट मेकिंग नहीं होंगे, तो उनका RBI चाहे तो LICENSE cancel कर सकता है। इसमें बहुत सारा धाराएं हैं, अलग अलग धाराएं हैं, तो इसमें 2-3 धारा लगाई गई है जिसके कारण ये बैंक को जो है 110 साल पुराना बैंक बंद हुआ। अब मान लीजिए बैंक तो बंद हो गया, ठीक है, तो कंपनी को लॉस जो होगा वो होगा बैंक को, मगर पब्लिक जो इससे जुड़ी हुई है, बहुत सारी पब्लिक है जिनका मान लीजिए सेविंग अकाउंट है, करंट अकाउंट है, इंश्योरेंस है या फिक्स्ड डिपॉजिट है, उनका क्या होगा? ऐसे लोग कहाँ जाएंगे? ऐसे लोगों का पैसा क्या डूब जाएगा या कल से वो पैसा नहीं निकाल पाएंगे? ऐसी स्थिति ग्राहकों के सामने बनी हुई है और पब्लिक इसमें घबराई हुई है। तो इसमें RBI का जो नोटिफिकेशन है, आपको बता दें कि ग्राहक ने RBI की deposit insurance and credit DICGC insurance scheme के तहत एक इंश्योरेंस होता है कि अगर बैंक डूब जाए तो ग्राहकों का क्या होगा या ग्राहकों का पैसा क्या होगा, उसके तहत 5 लाख रुपए का इंश्योरेंस कवर मिलेगा। यानी अगर 5 लाख से ज़्यादा आपका अमाउंट है तो हो सके आपको पैसा ना मिले। यानी इस नियम के तहत अगर किसी बैंक को ख़राब वित्तीय स्थिति के कारण बंद करना पड़े तो ऐसे में कस्टमर को DICGC के ज़रिए 5 लाख रुपए तक के डिपॉजिट पर इंश्योरेंस कवर का फ़ायदा मिलता है और यह पैसा ग्राहक को मिलता है। अब आपको बता दें कि अगर किसी ग्राहक के खाते में करोड़ों रुपए भी क्यों न हो, उसे अब 5 लाख का इंश्योरेंस के तौर पे ही दिया जाएगा। यानी आप पैसा मान लीजिए कितना भी जमा रखे हो, 5 लाख तक का अगर पूंजी है आपका, तब तो आप इंश्योरेंस पॉलिसी के कवर के अंडर में आप आते हैं, आपका पैसा मिल जाएगा। और अगर मान लीजिए आप 5 लाख से ज़्यादा वाले लिस्ट में हैं, यानी मान लीजिए फिक्स्ड डिपॉजिट आपका 5 लाख से ज़्यादा है या कुछ ऐसा वित्तीय ट्रांजैक्शन जो 5 लाख से ज़्यादा है, तो फिर आपके लिए मुश्किल है, आपका पैसा डूब जाएगा। तो ये सब चीज़ें हैं जो पब्लिक से डायरेक्ट जुड़ी हुई हैं, मगर जब हम अकाउंट खोलते हैं या बैंकों से जुड़े काम करते हैं तो इन सब पॉलिसी का हमें पता नहीं होता। ये बैंक ही जानते हैं और RBI जानती है या गवर्नमेंट जानती है। कोई पब्लिक को नहीं पता कि अगर 5 लाख से ज़्यादा उसका पैसा अगर बैंक में रहेगा, बैंक भाग जाए, डूब जाए तो उसको नहीं मिलेगा, तो कोई बैंक में जाए ही नहीं मैक्सिमम लोग। क्योंकि हमें तो पता है कि अगर गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट इसको लाइसेंस दे रही है, पीछे से कुछ है तो पैसा मिल जाएगा। मगर आपने देखा दोस्तों, हालत ये है कि 5 लाख से ज़्यादा अगर आप बैंक में रखते हैं तो इंश्योरेंस पॉलिसी भी उसको कवर नहीं करती है। तो इसलिए जो भी बैंकिंग प्रोसेस में आप जाएं, थोड़ा सोच समझ के जाएं, अकाउंट खोलें ठीक है, ट्रांजैक्शन करें, मगर इन्वेस्टमेंट कहीं और करें, फिक्स्ड डिपॉजिट ज़्यादा इन बैंकों के चक्कर में ना पड़े, नहीं तो ये खुद भी जाएंगे और हम लोगों को भी ले डूबेंगे। आशा करता हूँ कि आज की जानकारी आपको अच्छी लगेगी और कुछ ज्ञान प्राप्त आप इससे करेंगे और फ्यूचर में डिसीजन जो है सोच समझ के लिया करेंगे। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।